पहले हम सरपंच थे, पंचायत करते थे, लड़ाई झगड़ा मारपीट होता था तो लोग मेरे पास आते थे और हम न्याय कर देते थे। जब सिंहेश्वर नगर पंचायत बना तो हमने सोचा कि हम मुख्य पार्षद से चुनाव लड़े। एक ऐसी ही प्रत्याशी हमारे साथ हैं, मेहनत कर रही हैं, लगातार बहुत सारी कोशिशें कर रही हैं, लेकिन इस कोशिश में कितना सफल हो पाती हैं, बातचीत करने के लिए हमारे साथ बहुत बहुत शुक्रिया। पहले जैसा कि जानकारी मिला, पहले आप न्याय करते थे, पंचायत करते थे, फिर कैसे सोच लिया कि मुख्य पार्षद का चुनाव लड़े इस बार हम?
लोगों का इतना अच्छा प्यार मिला, इतना ईमानदारी से वर्क किया है, एकदम निस्वार्थ भाव से, इसलिए लोगों ने, हमने नहीं, लोगों ने ही मिलके खड़ा किया है हमें, ताकि हम फिर से विकास का भी कार्य उतना ही ईमानदारी से कर सकें।
अंतिम वक्त से गुजर रहे हैं, प्रचार प्रसार कल ख़त्म हो जाएगा, कैसे देखते हैं अपने आप को, कहाँ अपने आप को आप हैं इस वक्त?
इस वक्त मैं अपने आप को एकदम पॉसिबिलिटी में देख रही हूँ। Nothing is possible if Janata is with us, nothing is possible, impossible himself says that I am possible.
Hindi में बोल दीजिए, बहुत सारे दर्शक जानना चाहते हैं English में मैडम क्या बोल दी।
मैं यही बोल रही हूँ कि कोई भी ऐसा नहीं है कि कोई भी कार्य नहीं हो सकता है, मेहनत और ईमानदारी से सब चीज़ पॉसिबल है। बस लोगों का, लोगों को हाथ जोड़ के अपील करना है कि बस आप मेरा अपना प्यार और ईमानदारी अंत तक बनाए रखिए और मेरे सिंबल पर ध्यान दीजिए। टाइपराइटर छाप जो ऐसा छाप है जो खुद ये बताता है कि विकास की तरफ जाना है कैसे। इस युग का एक यही सिंबल एक ऐसा है जो ये बता रहा है हमें कि किस तरह विकास डेवलपमेंट होना है समाज में।
आप, आपका नाम सोभा देवी है, आप सिंहेश्वर पंचायत में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, बातचीत करते हैं, समस्याएं क्या देखने को मिलती है और कितनी सारी बातें जो वोटर है उनसे सुनने को मिलता है आपको?
समस्याएं तो चारों तरफ समस्याओं से ही घिरा हुआ है ये सिंहेश्वर। चारों कहीं कहीं नाले टूटे फूटे हैं, पानी जाम लगा हुआ है, गंदगी फैली हुई है और आवास की समस्या है, अंधकार है, कहीं कहीं लाइट की व्यवस्था नहीं है। और लोगों से सुनने को मिल रहा है कि जैसी स्थिति पहले थी वैसे ही बनी हुई है, कहीं विकास नहीं हुआ, कोई मतलब योजना हम तक नहीं पहुंची।
जब सारी बात सुनती हैं तो अपनी तरफ से कहती क्या है उनसे, कैसे विश्वास दिलाती हैं, क्योंकि उसके अंदर तो गुस्सा है, बहुत सारी चीज़ें सुनने को मिलता होगा आपको भी, तो फिर विश्वास कैसे दिलाते हैं? सोभा देवी किस तरीके से उन वोटर से कहती हैं, क्या कहती हैं उनसे?
उनसे मैं यही कहती हूँ, इस बार जो है ऐसा नहीं होगा, आप मुझे देख के देखिए, एकदम विश्वास के साथ मैं कह रही हूँ, जो चीज़ आप लोग को नहीं मिला है वो आप तक ईमानदारी से पहुँचेगा। जो भी योजनाएं आएगी एकदम ईमानदारी पूर्वक, एकदम मतलब बिना घूस लिए जितना भी आएगा सब आप तक पहुँचेगा।
कितने साल आप सरपंच रही थी?
पाँच साल।
पाँच साल।
उस वक्त तो बहुत सारे दंगा फसाद मारपीट को आपने समस्या को समाधान किया। कई परिवार आपसे नाखुश भी होंगे, बहुत सारे लोग खुश भी होंगे, इसलिए क्योंकि आप उसके पक्ष में बात कर दिए। फ़ायदा मिलेगा उसका आपको, क्या लगता है?
ज़रूर मिलेगा, क्योंकि मैंने जो भी फैसला किया है उसमें मतलब समझौता का ज़्यादा हुआ है, कोई दुश्मनी वाला सवाल मतलब बहुत कम हुआ है, दोनों को कॉम्प्रोमाइज़ ही किया है जो भी फैसला किया गया है। इसलिए नाखुश वाला बात ही नहीं, लोगों का निस्वार्थ भाव से सेवा किया है और उनका आशीर्वाद कमाया है।
पंचायत का क्या अंदाज़ रहता था? कभी-कभी तो पंचायत में बहुत कुछ हो जाता है, लेकिन आपने जो पंचायत की है, कुछ ऐसी यादें जो आज भी लोगों को आपको देखते ही याद आ जाता हो?
बहुत सारी यादें हैं, वो आप लोगों से पता करिए। और उस समय मधेपुरा जिला के माननीय डीएम जो है उनके द्वारा मुझे बेस्ट सरपंच का अवार्ड मिला है। इनसे आप जान सकते हैं कि मैंने कैसा नया किया है।
मतलब क्या डीएम साहब का नाम बता दीजिए।
मोहम्मद सोहेल।
अच्छा, उसके सामने बेहतर, जब वो जिला पदाधिकारी थे तो आप उस वक्त मतलब सरपंच थी, मतलब बेहतर अवार्ड आपको मिला।
हाँ। हाँ।
अच्छा अच्छा। आ, मैडम एक और बात आपसे जानना चाहती हैं, एक एक सवाल आपसे हम और जानना चाहते हैं। कांटे की टक्कर हैं, कई प्रत्याशी मैदान में हैं, जीत के दावे कर रहे हैं और आप भी कहीं पीछे नहीं हैं, आपकी भी चर्चाएं जो है नगर पंचायत में काफ़ी हो रही हैं, लेकिन क्या होगा, रिजल्ट कैसा होगा?
जनता जागरूक है पूरी तरह। जनता को जो खिलाने पिलाने वाले हैं ठीक है, वो खा पी लेगी, लेकिन न्याय करेगी जनता, ईमानदारी से सही आदमी को वोट करेगी जो कि विकास का कार्य करेंगे।
पहले आप पंचायत देखती थी, पंचायत का न्याय करती थी, लेकिन अब बारह जो वार्ड आपके अंदर होगा, एक बड़ी जिम्मेदारी होगी, आपके कंधे पर एक बड़ा लोड होगा, कैसे इस काम को कर पाएंगे?
पूरी कोशिश होगी, एकदम ईमानदारी से जितना हो सके करूँगी। अभी तो शुरुआत है, देखते हैं आगे क्या होता
पढ़े लिखे कहाँ तक हैं, आपने शिक्षा कहाँ तक ली है?
है। एमएससी साइंस
कर ली है।
कर ली।
हाँ, घर परिवार, पति, आसपास के लोगों का जो माहौल है, उनका कितना प्यार मिल रहा है आपको?
बहुत प्यार मिल रहा है, लोगों ने ही मिलके खड़ा किया है। लोगों का कहना है कि हमारे इस मोहल्ले में सबसे ज़्यादा एजुकेटेड वुमेन आप ही हैं, इसलिए आप ही इस पोस्ट को अच्छी तरह निभा सकती हैं।
मेहनत खूब कर रही हैं।
कर तो रही हूँ, बात बाकी बाबा नगरी है, बाबा के हाथ में है सारा।
जीत को लेकर कितना आश्वस्त हैं?
जीत को लेके तो पक्का है ही, लोगों का प्यार जिस तरह दिख रहा है, लग तो रहा है कि पूरी तरह जीत होगा।
चलिए, पूरी तरह से जीत होगा ये कह पाना बहुत मुश्किल है। हमने कई प्रत्याशी से बात किया, सारे लोग जीत के दावे कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमारी जीत निश्चित है, पक्की है और हम जीत जाएंगे।
लेकिन ये जीत किसके झोली में जाएगा ये कह पाना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन प्रत्याशी मेहनत कर रही हैं, लोगों से मिल रही हैं, बातचीत कर रही हैं और एक ऐसी प्रत्याशी शोभा देवी है जिसका क्रमांक संख्या ग्यारह पे टाइपराइटर जो है इसका छाप है। ये भी कहीं ना कहीं काफ़ी मेहनत करती हैं, दिन रात एक कर दी हैं और इनका भी जो माहौल है उन लोगों के ज़बान पे चल रहा है। देखना दिलचस्प होगा, वो भी हम आपको बताएंगे। रिजल्ट जब सामने निकल कर आएगा तो वो भी हम आपको बताएंगे। बने रहिए हमारे साथ। खबर अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा खबर अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।